हलो साथियो एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल SR जाजोरिया पर स्वागत है और हमारी स्रीच चल रही है पार्ट सौप स्पीच जिसमें हम डिसकस कर रहे है नाउन पे और आज हमारा टॉपिक है केस यानि नाउन केस संग्या कारक क्या है देखिए बचो बहुत इंपोर्टन टॉपिक है बहुत सारे बच्चे इस पर कन्फ्यूज रहते हैं लेकिन बहुत सिंपल तरीके से मैंने समझाने का प्रियास किया है आप इस वीडियो को तिहान से और एंड तक देखे बस यह रिक्वेस्ट है आपसे और यदि आप इस चै सेंटेंस में किस प्रकार से यूज होता है यानि नाउन का सेंटेंस में किस प्रकार से यूज होता है इसका बोध कराता है यह हम कहें नाउन या जो प्रोनाउन है ना उसका सेंटेंस में जो दूसरे वर्ड है उनके साथ क्या सम्मंद है यह दर साता है केस यदि हम मोडन इ कारता कारक, अबजेक्टिव या जिसे कहें एक्योजेटिव केस यानि करम कारक, तीसरा है पजेसिव केस जिसे हम कहते हैं संबंध कारक, अब इन तीनों के अलावर, नाउन का यूज और भी रूपों में होता है, जैसे वोकेटिव केस जिसे हम कहें, नॉमिनेशन ओफ एड्रस, संबोधन कारक के रूप में, केस इन अपोजिशन और कॉम्पलिमेंट अब दी वब, इन सब पर हम डेटेल में डिसकस करेंगे, आप इनका क्या मतलब, लेकिन अगर आप इंग्लिस ग्रामर पढ़ रहे हो, तो बहुत कंपलसरी है, यह समझ लिजीट, सबसे पहले हम लेते हैं, सब्जेक्टिव जिसे कहें, नॉमिनेटिव केस, यानि करता कारक, जब नाउन का यूज सेंटेंस में सब्जेक्ट की तरह होता हैं, कि सेंटेंस में नाउन जब वर्ब के सब्जेक्ट की रूप में कारे करें, बात एक ही है, तो वो नाउन हमारा सब्जेक्टिव या नॉमिनेटिव केस में होगा, यहां आप इस सेंटेंस को देखे हिंदी में लिखा है, रवी ने एक किताब खरी दी, तेकि मैं आपक लेके बैठ जाईए, रवी ने एक किताब खरीदी, इसका इंगलिस में translation किजिए, कर लिया, very good, रवी bought a book, bought यानि buy की second form है, यानि रवी ने एक किताब खरीदी, कार ये क्या हो रहा है, खरीदने का, तो bought हमारी हो गई verb, अब हमें क्या देखना है, इस verb का subject, तो verb का subject कौन है, रवी, अब आप कहोगे सरीए, तो आपने वैसे ही बता दिया, तो हमने कैसे पहचान किया, कि subject ही है, उसके बारे में बताएंगे, थोड़ा सा धहरिया रखिए, यदि आपको sentence में subject की पहचान करनी है, तो verbs से हूँ लगा कर प्रसंद कीजिए, वर्ब से हूँ लगा कर, जिसका मलब होता है, कौन, किसने, तो हूँ bought a book, यानि किसने एक किताब खरी दी, किसने भाई, तो यह रहा तो यह रवी क्या है? सबजेक्ट है, जो क्या है? एक नाउन है, तो यही subjective case या नॉमिनेटिव case है, यह जो नाउन है न, यही subjective या नॉमिनेटिव case कहलाता है, जो कि एक subject है और रवी क्या है? एक noun है, बात किलियर है, अब आपको ये भी पता चल गए कि किसी sentence में हम subject की पहचान कैसे करेंगे एक और example पर ले, सीमा रॉट ए लेटर राइट की second form है, रॉट तो वाब हो गई अब रॉट ए लेटर तो हूँ रॉट ये लेटर कौन या हम कहें किसने पत्र लिखा किसने? सीमा नि सीमा क्या हो गया? subject तो यही subjective case या nominative case है confirm है, clear है, कोई doubt नहीं होना चाहिए next लेते objective case जिसे accusative case यानि कर्म कारक कहते हैं जब noun या pronoun का use sentence में object की तरह होता हो या हम कहें sentence में noun जब verb के object के रूप में कारे करें तो noun कैसे होगा? objective case में होगा या जिसे हम कहें accusative case में होगा हमारा उदान वोई है, example, रवी ने एक किताब खरीदी आप लिख दोगे रवी बॉट ए बुक, कारे क्या हो रहा है? खरीदने या क्या खरीदी तो एक बुक, तो वाट लगा है आपने वाट लगा कर पूछ रहे हैं क्या खरीदा तो बुक, किताब तो यही क्या है, object है, जब हम किसी sentence में वाट लगाते हैं, तो उसका जो answer आता है, वो ही हमारा क्या होता है, object जब वाट के साथ वाट, यानि क्या लगा कर जब प्रिशन करते हैं, तो वह होता है, हमारा object, objective case, जिसे हम accusative case भी कहते हैं जैसे सीमा रोट ए लेटर, तो वाट लगा लीजिए, वाब के साथ, तो सीमा ने क्या लिखा, क्या लिखा भाई, ए लेटर, तो लेटर लिखा, लेटर क्या है यहाँ, noun है, तो जो यह noun है ना, यह क्या है, object है, तो यही objective case कहलाता है, यह हम कहें, accusative case कहलाता है, बुक यहाँ पे यही objective case कहलाता है, क्लियर है, अब आप subject और object दौनों की पहचान करना सीखें, यह verb हैं और यह object, अब एक sentence और देख लीजिए, this book is in the desk, क्योंकि बात objective case की और इसलिए, कई बार sentence में preposition दिया होता है, और उसके बार जो noun आती है, वो भी objective case में होती है, तो in क्या है, यह preposition है, और यह जो desk कहना है, यह object है, तो यह objective case में होती है, तो यह बात clear होगी कि कई बार sentence में preposition के बाद जो noun आता है, वो object होता है, तो उसको भी objective case में होना माना जाता है, अब बात जब object की चल गई है, तो आपके और doubt में clear कर दू, object मतलब करम, object हमारे दो प्रकार के होते हैं, एक होता है, direct object जो non-living होगा, और दूसरा होगा indirect object जो कैसा होगा, living होगा, जैसे रवी ने तुमें कलम दी, अब ऐसा नहीं है कि किसी sentence में दौनों object आए, किसी में कोई सा भी आ सकता है, लेकिन मैं आपको पहचान करना बता रहा हूँ, तो रवी ने तुमें कलम दी, अब इसकी आप पहचान मैं बता देता हूँ, यदि direct object यानि non-living की आप कैसे करोगे, वर्ब से what, यानि क्या लगा कर जब प्रसंद करोगे, तो आपका direct object यानि non-living आ जाएगा, और यदि वर्ब से whom लगा कर प्रसंद करोगे, जिसका मनला होता है किसे या किस को, तो आपका indirect object, यानि living object आ जाएगा, तो रवी ने तुम्हें कलम दी, इसका बनाओ, रवी गेव यू ए पैन, ठीक है, तो अब आप ये देख लीजिए, कि रवी ने क्या दिया, रवी ने, गेव मतलब देना, ये तो हमारी वाब हो गई, वाब से question करना है, और रवी हमारा subject है, तो रवी ने क्या दिया, तो ए पैन, यानि पैन, ये कैसा है, non-living, तो ये direct object हो गया, पैन, अब वाब से whom लगा के question करो, कि किसको दिया, रवी ने किसको दिया, रवी ने किसको दिया, ये हमारे पास direct भी object आ गया, तो रवी ने पैन किसको दिया, तो ये हमारा indirect object है, जो living होता है, किसको you, यानि तुमें, ये हो गया indirect object, तो कई बार sentence में दो object होते हैं, आपको ध्यान रखना, direct और indirect, दो object हमारे होते हैं, direct object non-living होगा, और indirect living होगा, त यह क्या है इसको हम अब्जेक्टिव केस में होना माना जाता है डाइरेक्ट ऑब्जेक्ट जिसको हम अब्जेक्टिव केस या अक्युजेटिव केस कहते हैं या करम कारक में होना माना जाता है और जो यह दूसरा है इंडरेक्ट ऑब्जेक्ट जो कि हमारा लिविंग होता है इसको dative case में होना माना जाता है जो संप्रदान कारक यानि के लिए के sense में इसका यूज होता है तो इस प्रकार से हमारा जो direct object होता है ये कोई noun होता है यानि non living होता है और indirect जो हमारा object है ये noun pronoun हो सकता है किसी व्यक्ति का नाम भी हो सकता है ये भी हो सकता रवी गे वह मौहित ये पैन, कि रवी ने मौहित को पैन दिया, तो ये भी क्या है, noun हो गया, लेकिन direct कैसा है ? living है, तो ये indirect object हो गया है, ठीक है, कैसा हूँ? indirect, तो living जो है वो indirect object होता है, और non living जो है direct होता है, ये बात clear हो गई? next तीसरा है possessive या हम कहे ganitive case जिसे कहते हैं संबंध कारक एक noun का दूसरे noun के साथ संबंध या relation स्तापिद करने के लिए इसका यूज किया जाता है possessive case के अंत में या तो इस तरह एक कॉमा जैसा निसान लगता उपपर जिसको हम कहते हैं एपोस्ट्रोफी, या फिर ये लगा करके इसके साथ एस लगाया जाता है, जिसका आर्थ होता है का, के, की, जैसे रवी की किताब, तो आप क्या लिखोगे रवी जबुक, रवी, फिर यहां ये लगाओगे, एपोस्ट्रोफी, फिर एस लगा दिया, फिर बुक, प्रिया की स्कर्ट अच्छी है, प्रिया की स्कर्ट, तो प्रिया जिसकर्ट इस नाइस, ठीक है प्रिया, फिर ये एपोस्ट्रोफी लगाए, फिर एस, अब यह क्या है बहुत important topic है इसलिए इसके उपर इसके बाद आपको separate video मिल जाएगा इस topic पर विशेश video बनाया जाएगा एक क्योंकि इससे सबसे ज़्यादा questions पूछे जाते हैं तो अभी आपके इतना समझ लीजिए कि possessive case क्या होता है next और भी उज़ेश है जैसे vocative case या जिसे हम कहें nominative of address यानि संबोधन कारक इस noun का use संबोधन में किया जाता है जैसे आप किसे को बोलाते हो न रमेश इधर आओ तो रमेश आपने जब उसको बोला तो उसको संबोधित किया जैसे रवी कॉमा लगा है come here तो रवी क्या है एक noun है तो किस case में हो गया भी जिसको कहते है vocative case या nominative of address clear है ऐसे class stand up पूरी class के लिए कहा जा रहा है तो class भी तो एक noun है class भी तो क्या है एक noun है case in opposition इसका meaning है समानादी करण जब दो noun का use साथ साथ किया गया हो और वे एक ही व्यक्तिया वस्तू को बताते है noun दो noun का use साथ साथ हो रहा है लेकिन वो एक ही व्यक्तिया वस्तू को बता रहे है तो दूसरा वाला noun पहले noun का case in opposition कहलाता है जैसे रवी your brother is a good player रवी आपका भाई एक अच्छा खिलाडी है तो जो रवी है न वही आपके भाई के लिए use हो रहा है तो रवी your brother आप कई बार कहते हो न कि यह वो कौन था राम तो राम कौन है वो मेरा भाई था तो राम आपका भाई बहुत ही अच्छा आदमी है तो जो राम है न वही है आपका भाई है यही मैं कहना चाहरा हूँ कि रवी जो है वही क्या है your brother तो यहां रवी भी लिख दिया और उसका भाई भी लिख तो रवी आपका भाई एक अच्छा खिलाडी है तो रवी क्या है यह noun हो गया और इसी के बारे में इसी के बारे में बताया जा रहा है रवी के बारे में कि your brother यापका भाई तो यह जो situation है इसको case in opposition कहते है यानि जब दो noun का use साथ साथ किया गया हो और एक ही व्यक्ति आवस्तों को बताते तो रवी जो है वो ही क्या है brother है उसका भाई है तो यह जो दूसरा है न यह case in opposition है किसका रवी का जैसे कमल his brother is an honest man next है compliment of the verb वब के compliment के रूप में भी हम noun का use करते हैं तो compliment दो होते हैं subjective compliment और दूसरा होता है objective compliment compliment का मतलब ही होता है पूरक यहनि हम कहें कि एक तरह से वही बात जैसे रवी is a boy रवी एक लड़का है हम यह कहें कि एक लड़का जो है वो क्या है वही रवी है यह रवी लड़का है लड़का ही रवी है अगर ऐसे दोनों में समानता है तो उसको हम कहते है पूरक, तो रवी क्या है यहां, subject है, और यह जो बवाई है, यह क्या है यहां पे, यह subjective compliment है, क्योंकि इसके बारे में ही बता रहा है, यह subject के ही बारे में बता रहा है, तो यह यहां object नहीं है, आप बवाई को object नहीं कह सकते, object क्या होता है जब ये और ये अलग होते लेकिन यहां कह दिया रवी इस ये बॉआई तो रवी लड़का है तो लड़का ही रवी है तो इसको कहते है compliment ये पूरक तो ये subject को verify कर रहा है इसलिए इसका ना हो गया subjective compliment दूसरा देखो रवी made him monitor subject क्या है रवी object क्या है him देखे object कैसे हुआ रवी him है क्या रवी made him monitor रवी ने उसे monitor बनाया तो रवी अलग है him अलग है तो ना तो रवी जो है him है ना him रवी है इसलिए ये कैसा हुआ object हुआ दोनों अलग-अलग है अब इसको देखे यहां लिखा OC objective compliment क्यों हूँ क्योंकि रवी made him monitor रवी ने उसे monitor बनाया जो him है ना वही monitor है जो monitor है वही क्या है him है तो ये किसको verify कर रहा है monitor object को इसलिए इसको कहते हैं objective compliment बात समझ में आ गई होगी आपके और object और compliment में भी आपको समझ में आ गए compliment वो होता है जो वही हो एक तरह से हम ये कहें क्योंकि रवी him नहीं है और ना ही रवी monitor है लेकिन him जो है वो monitor है monitor है वही him है और रवी है आपने आप में अलग है और him अलग है इसलिए ये subject और ये object हुआ एक और देखो clear हो जाएगा आपका रवी गेव you a pen अब आप यहां देखो यहां दो object थे पहले बताया था कि ये direct object है non living है living है तो indirect object है लेकिन यहां object नहीं है ये क्या है objective compliment बात clear हो गई objective compliment है देखें यहां आप येदी देखोगे तो रवी अलग है 又 अलग है और pen क्या pen ही you है क्या नहीं यू ही pen है क्या नहीं लेकिन यहां जो him है न वोई monitor है जो monitor है वोई इम है तो समानता बताए जारी जारियो दोनों में यहां सब अलग-अलग है जब अलग-अलग होते हैं तो object होते हैं और जब वही बात हो, तो वो क्या होता है, compliment ये उसका पूरक होता है, तो बात आपको ये भी समझ में आगए कि compliment और object में क्या difference है, और subjective और objective compliment क्या होते हैं, तो यहां object के बारे में बताया जा रहा है, monitor कौन है, him, तो ये object है, तो ये होगए objective compliment, तो दोस्तो इस topic को मैंने आप ये topic पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को जार-जार like करे, share करे, और इसको चैनल को subscribe करे, हसते रहे हैं, मुश्कराते रहे हैं, देखते रहे हैं मेरे साथ, आपका अपना channel SR जा जो लिए, धन्यवाद,